गुड बॉर्निंग क्लास क्लास 6 का संस्क्रिट और चैप्टर 18 हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं क्लास 6 का संस्क्रिट है चैप्टर 18 है इससे पहले 17 चैप्टर का हम आप लोगों को पीडियव भेज चुके हैं वो पीडियाफ उमीद है कि आप लोग कर लिये होंगे यहाँ पे देखे सुभा सितानी ये चैप्टर हम लोग को पढ़ना है इसमें हमारे स्लोक दिये वे हैं इन स्लोकों को हम लोगों को पढ़ना है कुछ कुछ करके इस लोक हमारे वीडियो के मात्यम से आप तक जाएंगे उसको ध्यान से देखेगा और समझेगा इननी स्लोकों का हिंदी तो इसमें दिया हुआ है पर फिर भी मैं एक बार आपको समझा दूँगे इसे ध्यान से देखेगे पहला नमबर है उदेती सविता तामर एवास्त मेती चो समपत्तव चो विपत्तव चो महता मेक रूपता यानि उदेती सविता तामर एवास्त मेती चो उदेत यानि उगता हुआ सवीता तामर यानि शूरिय जो है जब उगता है तो वह तामरवर्ड का होता है तामरवर्ड का दिखाई देता है और जब वह एवास्त अस्त होता है तब भी वह तामरवर्ड का ही दिखाई देता है यानि दोनों ही कंडिशन में दोनों ही समय जब वह उगता है तब और जब वह अस्त होता है तब वह तामरवर्ड का ही लिखता है यानि एक जैसा दिखाई देता है लेकिन संपत्तव चो विपत्तव चो महताम एक रूपतम लेकिन संपत्ती और विपत्ती दोनों ही फरिस्थितियों में यानि क्यों अच्छे समय हो या फिर बुरे समय हो तो जो महान लोग भी होते हैं वह सेम ही अपने आपको दर्साते हैं ना कि वह किसी भी प्रकार से अलग करने की कोशिश करते हैं बलकि वह चाहे वह मुश्किल में हो चाहे वह सही हो हर परिस्टितियों में एक जैसा ही दिखाई देते हैं उनका बहवार एक जैस ही होता है सेकेंड है आपका पुस्तक स्था तू या विद्या परहस्त गतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने ना सा विद्या ना तर धनम यानि पुस्तक तू या विद्या जो विद्या पुस्तकों के अंदर लिखी हुई है और परहस्त गतम धनम और दूसरे के हाथ में गया किसी चीज को किसी संग्रा में यानि लिख करके संचित कर देते हैं जैसे कि किसी नोटबुक्स में आप या अपनी कॉपी में लिख देते हैं और लिख करके उसे किसी स्थान पे रग दे और उसे आप ना पढ़ें तो वह आपके किसी काम का नहीं होता है क्यों क्योंकि आप जो है उसे पढ़ने ही पा रहे हैं, सिफवप उस तक में लिखकर के एक जगे लिखकर के रग दिया और आपने पढ़ा ही नहीं, ठीक वैसे ही दूसरे के हाथ में यदि आपका स्वयम गया हुआ, आपका खुद का कमाया हुआ धन दूसरे के हाथ में चला जाता है, तो कार्य वह विद्या जिसको आपने लिख करके, एक जगह संगरीत करके रख दिया, जिससे आपने पढ़ा हीनाई ना वह विद्या आपकी है, तो पूरा सार क्या है, कि पुस्तक तातू या विद्या पर हस्तक अधम धनम, कार्यकाले समय आने पे यदि आपने अपने धन को किसी दिसरे को दिया है तो नावा धन आपका है और ना ही वह विद्या जिसे आपने लिख करके संचित कर दी है आपने उसे देखा ही नहीं नावा विद्या आपके काम आती है ये दो स्लोक आपका हो गया और तीसरा स्लोक जो है वह मैं पढ़ने चार रहे हैं उसे धिहान से सुनिए ये है आपका 3 नमबर का वृत्यम यतनीत सन्रवचेद वित्त मायाती याती चोग औछीडो वित्त तछीडो वित्त थू हतो हतो करफैं वृत्यम यतनीत शन्रवचेद वित्त और वित्त दो चीज है वित्त का मतलब हो गया आपका चरित्र वित्त का मतलब हो गया धन यानि वित्त और वित्त दोनों अलग अलग वर्ड है वित्त यतनेत रक्षत चरित्र की रक्षा हमें बहुत ही धैर्य के साथ करनी चाहिए वित्त मियात याति चो यानि धन तो आता और जाता रहता है लेकिन और छीड़ो वित्तत छीड़ो वृत्त हस्तु हतो हता जब धन आता जाता रहता है तो हम अगर वह छीड़ भी हो सकता है तो हम उसे पुना कमा सकते हैं पुना वापस ला सकते हैं लेकिन एक बाद हमारी चरित्र अधिनस्ट हो जाते हैं हमारे चरित्र पे किसी प्रकार का दाग लग जाता है तो उसे हम पुना कमाने में असमर्थ हो जाते हैं इसलिए बड़े ही यतन के साथ हमें अपने चरित्र की रख्षा करनी चाहिए फोर्थ नमबर आपका हो गया फोर्थ नमबर आपका जो है वो इस प्रकार है फोर्थ नमबर आपका यत यत परवसम कर्मम तत तत यतनेन वर्जदे यत यत परवसम यानि जो जो कार्ये दूसरों के बस में होता है तत तत यतनेन वर्जदे उस कार्ये को आप उसके ऊपर छो जो जो दूसरे के आधीन है उसका जो है अधिकायर आपको कम है यतियत आद्म वसंतू स्यातर ततत सेवते यतना और जो जो आपके वश में है जिस जिस कार्य को आप स्वैम कर सकते हैं उस उस कार्य में कभी भी हमें आलस नहीं करनी चाहिए उस उस कार्य को हमें बड़े ही य उदारड कैसे जैसे आप इस समय क्लास में प्रजेंट नहीं हैं और जब आप प्रजेंट नहीं हैं तो मैं जब तक आप को यह पढ़ाओंगी नहीं तब तक आपके पास यह जाएगा नहीं आप इसको समझेंगे नहीं। लेकिन जो हमने आपको भेज दिया है जो आप पढ़ चुके है उसको आप उतने ही तलीमता के साथ पढ़िए क्योंकि उस पे आपका पूरा वस है तो कह रहा है कि जो जो कार्य जो है दूसरे के आधिने दूसरे के वस में हैं दूसरे पर निर्भर है उसे आप उतने ही समय के नो ब्रोयात सत्यम और प्रियम प्रियम चो नान रितम ब्रोयात एसा धर्म सनातना हमारे पुरातन जमाने से लोग कहते हैं कि जो सत्य है उसे आप बोलिए और जूट आप कभी मत बोलिए लेकिन ऐसा सत्य करा सत्यम ब्रोयात प्रियम ब्रोयात जो अच्छा है उसे भी बोलि नौब्रोयात सत्यम प्रियम ने कि कई बार ऐसा सत्य जो अप्रिय लगने वाला है यनि नौब्रोयात सत्यम अप्रियम जो ऐसा सत्य है जो अप्रिय लगने वाला है उसे आपको वर्जित करना चाहिए उसे आपको नहीं बोलना चाहिए प्रियम चौन नामितम रुयात एसा धर्म सनातन यही हमारे सनातन में है यही हमारे महान लोग जो है कहे है कि असत्य नहीं बोलना चाहिए प्रिय बोलना चाहिए लेकिन ऐसा सत्य जो किसी को अप्रिय लगे उसे भी हमें नहीं बोलना चाहिए और यही सनातन धर्म है जैसे कि किसी ब्यक्ति का आख तेड़ा है कोई ब्यक्ति पैर से लंगड़ा है तो उसे आप उसके नाम से ना बुला करके यदि आप उसे कहेंगे कि लंगड़े सुनो या अंधे सुनो तो वह बात सही है कि वह लंगड़ा है वो अंदा है लेकिन उसको या बात सुन करके तकलीफ होगी दुख होगा इसलिए ये सत्य है पर हमें उसे नहीं बोलना चाहिए हमें उसे स्ने से बोलना चाहिए तो सत्यम ब्रुयाद, प्रियम ब्रुयाद, नौब्रियाद, प्रियम जो ऐसा सत्य है जो प्रिय भी है फिर भी हमें उस सत्य को नहीं बोलना चाहिए यही हमारा सनातन धर्म है और लास्ट जो आपका है वो है सिक्स्तंबर है हमारा यस्मिन देशे न सम्मानो न प्रीती न चवांधवा यस्मिन यानि जिस देश में न सम्मान हो न प्रेम हो न हमारे भाई बंधू रहते हो न चो विद्या भाग और ना ही कोई ज्यानवान बैक्ती हो ना ही कोई विद्वान हो कस्चित न तत्र दियुस तो वसे किसी भी कारण वस हमें ऐसे जगह पे ऐसे देश में एक भी दिन नहीं रहना चाहिए ऐसा देश जहां न आपको सम्मान मिले नहीं आपको ख्याती मिले न कोई आपसे स्ने करने वाला हो नहीं आपको कोई जानने वाला भाई बंदू हो और नहीं कोई विद्यावान यानी ब्यक्ति हो ऐसे जगे पे हमें बिल्कूल भी नहीं रहना चाहिए लास्ट आपका एक और स्लोग है वो क्या है यथा ब्रिस्टी समुद्रे सूत था त्रित्तस्य भोजनम ब्रिथा दानम समर्थर्ष्य ब्रिथा दीपो दीवा पिचो यथा ब्रिस्टी कह रहा है ब्रिथा ब्रिस्टी यानी बारिश होना समुद्र में बेकार है समुद्र में तो स्वयम जल भरा होता है यदि उसमें थोड़ा बारिश ही हो गया तो उसके उपर कोई असर नहीं पड़ता है ब्रिथा त्रिप्तस्य भोजनम यदि कोई व्यक्ति त्रिप्त है खा करके एकदम चौकस है उसे पूरा भोजन मिलता है पूरा कपड़ा मिलता है ऐसे व्यक्ति को भोजन दान देना भी बेकार है भोजन कराना भी बेकार है ब्रिथा दानम सामर्थस्य और जो सामर्थवान है जो व्यक्ति संपन्न है चाहे वो रुपे पैसे से चाहे अधर किसी भी सामान से उस व्यक्ति को दान देना भी आपके लिए ब्यर्थ है बृता दीपो दीवापिचो और ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार दिन के रोश्णी में दिये को जलाना बेगार होता है यदि आप अंधेरे में दीपक जलाते हैं तो कुछ दूर तक रोश्णी होती है यदि आप किसी गरीब को दान देते हैं तो वह आपको भी आशीज देता है यदि आप सूखे जगे पे बारिश हो जाती है तो वहां के लोग प्रशन हो जाते हैं और यदि कोई भूखा है जो भोजन जिसके कई दिन से नहीं मिला उसे आप भोजन कराते हैं तो वह त्रिप्त हो जाता है वह स्वार्थ हो जाता है लेकिन ऐसे लोगों को जिसके पास सर्वक कुछ भरा हुआ है ऐसे व्यक्ति को यदि आप दान देते हैं यदि आप भोजन कराते हैं तो ठीक उसी प्रिकार बेकार हो जाता है जैसे सुर्य की रोशनी में हम लोग दिया जला करके और रोशनी करने की कोशिश करते हैं ये हमारा चैप्टर जो है कम्प्लीट हो गया है इसमें पूरे 7 इस लोग हैं जिसको हमने आपको एक्स्प्लेइन कर दिया है अब आप इसे ध्यान से पढ़िएगा अपनी बुक खोलिएगा और ध्यान से पढ़िएगा ताकि आपको ये पूरे स्लोग जो है सही तरीके से समझ में आजए इसको लिख करके इसका पीडियाफ तो आप तक पहुँच जाएगा लेकिन इस वीडियो को आप जरूर देखेंगी क्योंकि जो भी इसमें सारे का अर्थ दिया हुआ है तो जो मैंने आपको बताया है वो सारा जो है वो मेरे सब्दों के द्वारा है इसलिए आप जब अपने सब्दों में किसी चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं तो आप ज्यादा बैतर तरीके से समझ पाते हैं चलिए आज की क्लास हमरी यही पर समाप्त होती है आगे की क्लास में फिर से मुलागात होगी थायबाद